चुनाव नजदीक आते ही दल बदल का मामला सामने आने लगता है। हाल ही में विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के दौरान देखा गया था कि congress और बीजेपी के सैकड़ों नेताओं ने दल बदल किया। congress के दिग्गज नेताओं ने बीजेपी का दामन थाम लिया, तो वहीं बीजेपी के भी बड़े नेता congress में आए। हालाँकि congress से दिग्गज नेताओं के जाने से पार्टी को नुकसान भी उठाना पड़ा। ऐसे में अब congress के अंदर दल बदल और मौका परस्त लोगों के लिए सख्त गाइडलाइन लागू करने की मांग की जा रही है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. इस मामले में Rajasthan Congress के महासचिव sunilparnami ने rahulgandhi को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने congress कार्यकर्ताओं की भावनाओं का हवाला देते हुए कुछ पॉइंट बताए हैं, जिसमें पार्टी छोड़ने वाले नेताओं की वापसी के लिए सख्त नियम लागू करने की मांग की गई है। सुनील ने अपने पत्र में लिखा कि जो लोग पार्टी छोड़कर जा रहे हैं, ऐसे मौका परस्त लोगों की पहचान की जाए, साथ ही ऐसे नेताओं को फिर से दोबारा पार्टी में नहीं लिया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि कई अवसरवादी पार्टी ज्वाइन करने का प्रयास करते हैं, अगर ऐसा होता है तो इसके लिए पीसीसी को गाइडलाइन बनानी चाहिए। जो नेता पार्टी छोड़कर जाते हैं और वापस पार्टी ज्वाइन करते हैं, ऐसे वापस आने वाले लोगों को किसी तरह का पद नहीं दिया जाना चाहिए। उन्होंने कहा, वापस आने वाले नेताओं को 10 साल तक संगठन में कोई पद नहीं मिलना चाहिए। इसके अलावा वापसी के 10 साल तक उन नेताओं के साथ उनके परिवार के सदस्यों को भी टिकट नहीं मिलना चाहिए। उन्हें पहले कार्यकर्ता के तौर पर पार्टी की सेवा करनी चाहिए। पारवानी ने यह भी मांग की कि पार्टी के बड़े नेताओं को निर्देश दिए जाएं कि वह बागियों की वापसी के बाद उनके साथ फोटो और मंच साझा करने से बचें, जिससे आम congress कार्यकर्ताओं में मायूसी न हो। सुनील ने आगे लिखा कि अगर संभव हो तो अवसरवादी नेताओं की सूची को सार्वजनिक किया जाए, जिससे प्रदेश की जनता को अवसरवादी अप्रोच की जानकारी मिल सके। पारवानी ने अपने लेटर को congress अध्यक्ष malikarjunkharge, पीसीसी अध्यक्ष govindsinghdotasara, प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा और पूर्व मुख्यमंत्री ashokgehlot को भी भेजा है। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।